नमस्ते दोस्तों, आपके उत्साहवर्धक समर्थन से प्रेरित होकर लाखों लोगों ने BSNL में अपना sim card port कर लिया है। इस अद्भुत घटनाक्रम को देखते हुए सरकार ने BSNL को सशक्त बनाने और इसे एक नई ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए एक सकारात्मक कदम उठाया है। इसके लिए सरकार tata और STAR LINK के साथ मिलकर एक नवीन व विशाल नेटवर्क की स्थापना कर रही है, जो बिना मोबाइल टावर के भी कहीं भी हर जगह मजबूत नेटवर्क पहुंचाने में सक्षम होगा। BSNL प्राइवेट कंपनियों के मुकाबले में लगातार पिछड़ रही है। इसकी वजह BSNL की नेटवर्क क्वालिटी है। लेकिन अब सरकार BSNL के बदलाव के मूड में है। यह बात उस वक्त साफ हो गई जब सरकार ने वित्त वर्ष 2024 से 25 के अंतरिम बजट में BSNL के लिए बड़े बजट का ऐलान किया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट में BSNL की बल्ले-बल्ले कर दी है। दरअसल BSNL कंपनी लंबे वक्त से बुनियादी ढांचागत बदलाव का इंतजार कर रही है, जहां private telecom ऑपरेटर 3G और 5G जैसे सर्विस ऑफर कर रहे हैं, वहीं अभी BSNL की ओर से 3G और 4G service से काम चलाया जा रहा है। हालांकि महंगे रिचार्ज के बाद से यूजर्स दोबारा से BSNL की ओर लौट रहे हैं। ऐसे में सरकार ने BSNL को दोबारा से ट्रैक पर लाने के लिए प्लान तैयार किया है। इसके लिए सरकार मोटा पैसा खर्च करने जा रही है। budget 2024 में केंद्र सरकार की ओर से एक दशमलव दो आठ लाख करोड़ रुपए का बड़ा बजट दिया गया है, जिसे telecom प्रोजेक्ट और सरकारी telecom कंपनी BSNL की टेक्नोलॉजी अपडेट पर खर्च किया जाएगा। ध्यान देने वाली बात है कि कुल बजट आवंटन में BSNL और mtnl को करीब एक लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इसमें से बयासी हजार नौ सौ सोलह रुपए को BSNL के टेक्नोलॉजी अपग्रेड और बुनियादी ढांचे में बदलाव पर खर्च किया जाएगा। वित्त वर्ष 2024 से 25 में सरकार की ओर से एक लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ पंद्रह करोड़ रुपए दिए गए हैं। साथ ही सत्रह हजार करोड़ रुपए universal service obligation fund USOF से आएंगे। इस सत्रह हजार करोड़ रुपए को telecom सर्विस प्रोवाइडर भारतनेट और रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च किया जाएगा। इसमें से सत्रह हजार पाँच सौ दस करोड़ रुपए को डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के कर्मचारियों की पेंशन पर खर्च किया जाएगा। अगर वित्त वर्ष 2025 के अंतरिम बजट की तुलना वित्त वर्ष 2024 से करें तो इसमें चौदह दशमलव छह पाँच फीसद की ग्रोथ दर्ज की गई है। इस बजट में भारतनेट पर खर्च होने वाले बजट में सत्तर फीसद की ग्रोथ दर्ज की गई है।
भारतनेट की मदद से गांवों तक ऑप्टिकल फाइबर सर्विस की मदद से इंटरनेट पहुंचाया जा रहा है। ऐसे में आने वाले दिनों में गांवों तक तार से इंटरनेट कनेक्टिविटी मुहैया होगा। सरकार को मालूम है कि गांवों तक इंटरनेट की पहुंच जरूरी है। ऐसे में BSNL एक अच्छा जरिया हो सकता है। इसके लिए सरकार की ओर से भारतनेट के बजट में लगातार इजाफा किया जा रहा है। पिछले वित्त वर्ष 2023 में सरकार ने भारतनेट योजना पर 1500 करोड़ रुपए बजट दिया था। वही वित्त वर्ष 2024 में यह आंकड़ा बढ़ने 5000 करोड़ रुपए हो गया है। वही अंतरिम budget 2024 में सरकार ने भारतनेट योजना का बजट बढ़कर 8500 करोड़ रुपए कर दिया है। BSNL की ओर से जल्द पूरे देश में 4G service को रोल आउट किया जा सकता है। इसके लिए BSNL tata समूह के साथ मिलकर काम कर रही है। साथ ही BSNL की ओर से 4G tower पर 5G service करने की तैयारी है। इसे नॉन स्टैंडअलोन टेक्नोलॉजी कहते हैं। इसकी तर्ज पर airtel की ओर से 5G service offer की जा रही है। वही jio स्टैंडअलोन टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है। दोस्तों, तो आप आने वाले समय में अपना सिम BSNL में पोर्ट करने की सोच रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में BSNL जरूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसी ही वीडियो आप तक आती रहे।